असलाम वालेकुम फ्रेंड्स हमारा क्लास 2 की काउंट डाउन का पेश नमबर 3 हमारे सामने है इसमें हमारे पास question है putting in order question number 4 है इसका put these numbers in ascending order ascending order का मतलब होता है छोटे नमबर से बड़े नमबर की तरफ जाना यानि उपर की तरफ लेकर जाना इसलिए हम सबसे पहले छोटा नमबर फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा और आकिन में सबसे बड़ा नमबर लिखते हैं जब ascending order ले में लिखना होता है इसी page का question number 5 है Put these numbers in descending order Descending order का मतलब है उपर से नीचे की तरफ आना जैसे descending भी D से शुरू होता है और down भी D से शुरू होता है तो descending का मतलब है down आना, नीचे की तरफ आना सबसे पहले बड़ा फिर उससे चोटा और फिर उससे चोटा और पिर इसी तरह सबसे चोटा आखिर में लिखते हैं और आपके सामने मैंने करके दिखाए हैं आप भी अपनी बुक पर इनको कर लें हमारा page number 4 है place value का और यह हम one में भी कर चुके है इसका question number 6 है how many tens, how many ones, count and write तो आप देखें जैसे part A में हमारे पास 10 pencils का जो box दिखाया हुए वो सिफ one है तो यह one ten हो गया और जो अलग अलग pencils पढ़ी होई है वो कितनी है? three तो ones कितने हो गया? three तो हमारे पास या जाएगा one ten and three ones और यह कितना बन जाएगा हमारे पास number? thirteen इसी तरह बाकी भी हम count करेंगे और उनको हम right करेंगे जैसे part B में हमारे पास tens के जो box हैं वो है two तो हम लिखेंगे two tens और जो single pencils पढ़ी हुए हैं अलग अलग वो हमारे पास है six तो हम लिखेंगे six ones हमारे पास ये number हो जाएगा twenty six आप देखें part C और B E और F में भी आपने count करके write करना है जैसे आपके सामने write किया है मैंने तो friends हमारे पास page number five पे जो question है वो भी place value के related है वो question number seven है write the number according to the place values इसका हमारे पास जो part A है वो है three tens and six ones तो ये कौन सा number बनेगा thirty six part B है zero tens and six ones तो ये tens तो zero है तो tens में हम कुछ नहीं लेखेंगे सिफ ones में हम six लेखेंगे तो कौन सा number हुआ six part C है five tens and three ones तो हमारे पास number बनेगा fifty three part B है two tens and seven ones तो number है twenty seven इसी तरह part E में eight tens and zero ones है तो 80 बनेगा आगी है part F nine tens and nine ones तो 99 part G में six tens and eight ones है तो हमारे पास number आएगा sixty eight और part H में one ten and one one है तो number बनेगा eleven फिर हमारे पास question number eight आजाता है और question number eight हमारा है write in words तो part A है five tens and five ones तो कौन सा number बनेगा forty five तो इसको हम words में लिकेंगे हमारा part B है seven tens and two ones तो ये number बनेगा 72 इसी तरह जो number बन रहा हम उसको spelling में यानि words में लिखते जाएंगे और हमारा question number eight भी complete हो जाएगा हमारा page number six जो है उसमें भी हमारे पास question है हो है how many tens how many ones तो question number nine नीचे है look at the abacus then fill in the empty boxes abacus जो शो हो रहा है हमारे पास उसमें 10s के नीचे जितने beats हैं उतने 10s होंगे और ones वाले stick के उपर rod में जितने beats हैं वो हमारे ones होंगे तो part A में हमारे पास five tens हैं और three ones हैं तो हमारे पास five tens का मतलब क्या होता है fifty ठीक है तो fifty plus three हो जाएगा हमारे पास fifty three इसी तरह part B में हमारे पास tens में beats count करें तो eight beats हैं और eight tens का मतलब होता है eighty और उसमें अगर plus two ones कर दें तो हमारे पास कौन सा number बनेगा eighty two तो हम लिखेंगे eight tens and three ones equal to eighty plus two इसी तरह part C में हमारे पास है tens में six beats और ones में भी six beats तो यह हमारे पास बनेगा six tens and six ones और six tens किसके equal होते हैं sixty के तो हम लिखेंगे sixty plus six part D में हमारे पास है two tens and nine ones और two tens का मतलब होता है twenty तो हम लिखेंगे twenty plus nine उसके बाद हमारे पास tens है nine और ones है seven तो number बनेगा ninety seven और nine tenths का मतलब ninety होता है इसलिए हम equal to करके लिखेंगे ninety plus seven उसके बाद question number ten भी हमारा page number six पे है वो again हमने लिखना है right 63, 72, 55, 38 and 96 in ascending order और फिर उसको हमने भी descending order में करना है आपको बता चुके हैं कि ascending का मतलब है बड़े कितब जाना और descending का मतलब है नीचे आना, down आना आप दोनों आपके सामने हैं आप कर भी सकते हैं माशारा से आपको इनको complete कर लीजिए two friends पे number seven पे हमारा थोड़ा सा knowledge में इजाफा होगा यहां पे हम देखेंगे जो आपको बताया है वो है अदील has 99 blocks तो कितने 10s होगे उसके पास nine 10s और nine ones तो अगर एक और उसको यह one हम add कर देते हैं तो हमारे पास वो हो जाएगा hundred तो अब हमारे पास abacus में hundred भी show होगा ones 10s और h4 100 ठीक है तो हमारे पास अब three digit number शुरू हो रहे है और first three digit number हमारे पास कौन सा होता है hundred हमारे पास page number eight है hundreds 10s and ones के बारे में इसका हमारे पास question one है है वह है count and write यानि के count करें और फिर उनको लिखें then draw beads on the abacus फिर हम उसको जितना हमारे पस नमबर आ रहा है उसके मताबिक beads बना दें abacus के उपर और यह बहुत ही interesting मज़े का काम है पार्ट ए नोने हमें करके दिखाया हुआ है इसमें जो आपको बड़ा ब्लॉक नज़र आ रहा है चुट चुटे boxes उसमें बने हुए वह 100 को शो कर रहा है तो पार्ट ए में वह कितने है एक बड़ा ब्लॉक कितनी बार बना हुए one बार तो वह है 100 और फिर 10 का हमारे पास rectangle सा बना हुए उसके अंदर 10 boxes है तो वह शो कर रहा है 10 को तो हमारे पास वो भी one बना हुए पार्ट ए में तो 110 हो गया 100 और 110 फिर ones कितने बने हुए blocks जो single बने हुए वह है 3 तो हमारे पास यह हो जाएगा 3 ones तो नंबर क्या बन रहा है हमारे पास 113 और फिर उसक पार्ट B में 100 है 3 tenths है और 7 ones है तो कौन सा नंबर हमारे पास बनेगा 137 पार्ट C में 200 के blocks है तो 200 हो जाएंगे 110 का है हमारे पास 110 लिखेंगे और 2 ones है ठीक है तो हमारे पास कौन सा नंबर बन रहा है 212 पिर हम उसको एबगस में भी बना लेंगे पीड्स ठीक है next हमारे पास D है और D में भी आप देख रहे है 200 और 1 ones है और E में हमारे पास 300 है 110 है और 8 ones है इस page को भी आप चल्दी से कर लें page number 9 में भी same त्रीके से आपने लिखना है बस यहां पे abacus पे वीर्ज नहीं बनाने वरना page number 8 और 9 पिरकुछ same है और यह आपके सामने किया हुआ है आप इसको note कर लें और अगर को question है तो आप group में उसके बारे में पूछ सकते हैं आपकी teachers group में आपको guide करेंगी अब हैं हम हमारे पास concepts जो हैं वो भी hundreds 10s and once के बारे में है question number 3 जो है वो है राइज अंडर्स chance and once यानि कि हमने जो number दिया हुआ है उसको words में लिखना है बताना है किसमें कितने 100 हैं कितने 10s हैं और कितने once है और फिर है then draw beards on the abacus और फिर हमने abacus पे beards show करने हैं ठीक है 100 के नीचे जो rod है उसके उपर जितने 100 है उतने beards बनाएंगे 10s के नीचे जो rod है उसमें उतने ही beards बनाएंगे जितने 10s हैं और once के नीचे वाले पे उतने ही beards बनाएंगे जितने once हैं तो हमारा question number 3 का part A हुआ है B आपके सामने है C, D, E, F, G सारे करके दिखाये हैं आपको और आप इसको बहुत असानी से कर सकते हैं पार्ट B में आप देखें 800 है, 4 10s है and 1 1s है और फिर abacus पे भी शो हुआ है आपके सामने आपके सामने आपने प्यारी सी राइटिंग में इस सब को करना है दो friends हमारे पास page number 11 तो बहुत easy है इसमें भी 100 10s of 1s का concept है और इसमें abacus हमारे सामने बना हुआ है बस हमने abacus से beards काउंट करके नीचे लिखना है कि 100 में कितने beards हैं 10s की rod में कितने beards हैं और 9 1s की rod में कितने beards हैं तो नीचे number हमारे पास आज़ेगा कि वह कौन से number शो हो रहा है ठीक है question number 4 हो गया अब नीचे question number 5 है drop beards on the abacus to show these numbers अब नीचे लिखे हैं question number 5 हमने beards बनाने है चीक है 100 की rod में उतने beards बनाएंगे जितना 100 की नीचे number में है हमारे पास इसे question number 5 का party है 123 तो 100 की rod में हम 1 बना देंगे फिर 2 है तो 10s की rod में हम 2 beards बना देंगे फिर 1s में 3 है तो 1s की rod में 3 beards बना देंगे इसी तरह आप सारे questions आसानी से करते जाएंगे वाओ पेज number 12 पे backward counting है वो है let us count backwards from 50 to 30 50 से हम 30 तक जाएंगे zigzag होते हुए मज़े से 50 से पहले 49 होता है फिर उसके पास circle में 49 लिख देंगे 49 से पहले 48 होता है 47 लिखा हुआ है 46 हमने लिखना है 45 भी हम लिखेंगे 44 लिखा हुआ है 43 भी लिखा हुआ है 42, 41, 40, 39, 38, 37 and so on आप 30 तक चले जाओगे और आपकी backward counting complete पेज number 13 पे क्या है what is my name वाओ यहां पे हमारे पास turtle भने हुए है और वो पूछ रहे हैं किनका name क्या है यानि इनका name numbers की तरह है first पाला जो हमारे पास है ठीक है इनके उपर लिखा हुआ है 342 तो हम words में लिख देंगे 3 के spelling भी आते हैं 100 के याद करने आपने and 42 के भी आते हैं आपको सही है उसके बात है 567 फिर है 191 फिर है पार D 870 पार E में है 493 और फिर पार F में लिखा है हमारे पास 909 पार G में है 684 पार H में है 258 और पार I में है 736 पीस नमबर 14 पे भी मारे पास है numbers and number names question number 7 है write the number name question उन्हें लिखा है वो है मारे पास 640 उसके बाद B है 223 C है 497 D है 508 and then E है 333 F है 951 G है 785 पीस नमबर 8 स्टार्ट हो रहा है अब भी यहां पी हमें words में लिखा है और हमने number को लिखना है now write the number तो आप इसको बहुत असानी से लिख सकते हैं आपके सामने show हो रहा है पेस नमबर 15 पे हमारे पास है numbers up to 999 ordering some numbers are missing fill them in तो कुछ numbers मारे पास नहीं है लिखे वे तो आपने लिखना है कि वहां पे कौन से number आने है ठीक है जब और से देके पार B C D E F G H में आपके सामने हुए हुए हैं आप बड़ी असानी से इसको कर सकते हैं खुद वाओ पेस नमबर 16 पेस नमबर 2 की तरह है चो पहले वीडियो में हमने करा था उसमें भी हमें before बताना था after और between बताना था before का मतलब है पहले कौन सा आते number तिक है write the number that comes before फिर after कि इसके बाद कौन सा नमबर आता है फिर between है इन दो नमबर के तर्मियान में कौन सा नमबर आता है तो चो पेस्ट 2 था ओधर 2 डिजिट नमबर थे और यहां पे 3 डिजिट नमबर से और 1000 तक कांटिंग आपने की हुई है तो आप बिल्कुल आसानी से को complete कर सकते हैं और अगर मुश्कील आपको पेश आती है तो आप ग्रूप में उसके बारे में गाइडलाइन ले सकते हैं